हेलो एवरीवन, और आज हम कंप्लीट करेंगे एक Poem Love and Death जिसको लिखा है सरोजिनी नायडू ने। सो डिस्कस करते हैं सरोजिनी नायडू के बारे में। फर्स्ट ऑफ ऑल, सो इनका बोर्न हुआ था 1879 में and she was one of the most famous poet of India. आपको पता होगा कि सरोजिनी नायडू को ही नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भी बोला जाता है, क्योंकि जो इनकी आवाज़ है वो बहुत ज़्यादा मेलोडियस है और साथ के साथ जो इनका पोइट्री वर्क है वो भी इनकी आवाज़ की तरह ही मेलोडियस है। एक रिफ्लेक्शन शो करता है, ह्यूमन रियलिटी को शो करता है इनका वर्क। ये हमारे इंडिया की प्रेसिडेंट रह चुकी हैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से 1925 में। अब बात करते हैं इनकी पोइट्री की, जिनका ना, जिसका नाम है Love and Death. ये एक सोनेट है जिसमें 14 लाइंस है। ये जो पोएम है वो प्रेजेंट कर रही है कि जो एक लवर है उसकी डेथ हो चुकी है और जो पोइट है इसका, जो सरोजिनी नायडू है, वो इस तरह से प्रिटेंड कर रही हैं कहीं ना कहीं कि उनकी जो डेथ हो चुकी है उनके लवर की या जो उनके प्रेमी की, उस, उस चीज़ को वो वापस ले आती हैं, अपने उस प्यार को वापस ले आती हैं अपने प्यार के बल पर। और इसके अंदर एक इंडियन मिथ सावित्री का भी एग्जाम्पल दिया गया है कि जिस तरह से सावित्री अपने हस्बैंड को, अपने पति को ले आती है यमराज से, उसी तरह से इस पोएम में पोएटस बताती हैं कि किस तरह से वो अपने लवर को ले आती हैं, लेकिन वो सिर्फ एक ड्रीम होता है जो कि हम इस पोएम में पढ़ेंगे। I dreamed my love had set thy spirit free. यहाँ पे वो बात करती हैं कि मैंने सपने में देखा, अब वो सो रही हैं, वो सपने में देख रही हैं कि मैंने देखा कि मैंने अपने प्यार को आज़ाद करा लिया, उनकी जो आत्मा थी, स्पिरिट थी, उसको आज़ाद करा लिया है। Francate thy from fates O immortaling power and girt thy being with a scratchless dower of rich and joyous immortality. यहाँ पे वो बोलती हैं कि मैंने सपना देखा कि मैंने अपने प्यार को अपने प्यार से ही आज़ाद करा लिया है, कि मैं उन्हें इतना प्यार करती थी कि जो उनकी स्पिरिट थी वो आज़ाद हो गई है, अपने फेट से उन्हें आज़ाद करा लिया है। वो बोलती हैं and girt thy being with a scratchless dower, मैंने उनको आज़ाद करा लिया है और वो मेरे पास आ गए, उनको किसी भी बात का कोई नुकसान नहीं हुआ है, कोई स्क्रैच नहीं है उनकी बॉडी पे बिना किसी स्क्रैच के, और इमोर्टल बना दिया है उनको। सी जब कोई इंसान वापस आ गया है, इसका मतलब डेथ को उसने डिफीट कर दिया है, उसने उसे हरा दिया है, तो वो क्या बन चुका है, अमर बन चुका है। O love I dreamed my soul has ransomed thy in thy lone dead in calculative hours. यहाँ पे वो बात करती हैं कि मेरे प्यार ने तुझे, तुझे ये रिप्रेजेंट कर रही हैं अपने लवर को कि पैसे देकर छुड़वा लिया है। रैंसम्ड दाई का मतलब होता है, रैंसम्ड का मीनिंग होता है to free by paying a price, कि किसी भी चीज़ का एक कीमत देकर उस चीज़ को ले लेना। तो इस तरह से जो पोइटेस हैं वो बताती हैं कि उनके प्यार को उन्होंने रैंसम दे के वापस ले लिया है।
From those pale hand at which all mortal crowns, यहाँ पे वो बात करती हैं कि पेल हैंड जो है वो डेथ से रिप्रेजेंट करती हैं कि जिस तरह से तुम मौत के मुंह में चले गए थे या फिर डेथ हो गए थे, उसके बाद भी वो वापस आ जाता है, जो उनका प्यार होता है वो उन्हें वापस ले आता है। And conquer death by love like Savitri, यहाँ पे वो एग्जाम्पल देती हैं कि कुछ उसी तरह से जैसे कि सावित्री जो है वो अपने पति के, जो अपना लवर होता है उनका, उसको वापस ले आती है। इसी तरह से पोइटेस अपने आप को कंपेयर करती हैं कि मेरा प्यार भी तुम्हें वहाँ से ले आया है, मृत्यु के मुंह से ले आया है, आप कह सकते हैं आपकी स्पिरिट को, आपकी आत्मा को आज़ाद करा दिया है डेथ से। अब तक जो हमने पोएम में पढ़ा वो ड्रीम में देखती हैं, उसकी बात करती हैं, लेकिन अब वो सपने से उठ गई हैं और लास्ट की लाइनें उसी को रिप्रेजेंट करती हैं, रियलिटी को रिप्रेजेंट करती हैं। When I awoke uh my love was vain, जब मैं सो के उठी तब पता चला कि वो क्या था, वो एक सपना था। मैं सपने में अपने प्यार को जीत लाई थी, लेकिन रियलिटी में ऐसा नहीं है। Is to envelop one throe of distant pain or by one heart beat to prolong my breath. यहाँ पे जो पोइट है, इससे पहले तो बोल रही थी कि जो प्यार है वो उनके लवर को ले आया है, वापस ले आया है, लेकिन अब वो यहाँ पे उनका जो दर्द है, जो पेन है वो बढ़ गया है और उनको रियलाइज़ हो गया है कि मैं अपने प्यार से अपने बिलव्ड को, अपने लवर की हार्ट बीट को वापस नहीं ला सकती। यहाँ पे वो रियलिटी पे आ जाती हैं। जैसे कि इंट्रोडक्शन में मैंने आपको बताया कि जो सरोजनी नायडू हैं वो रियलिटी को प्रेजेंट करती हैं अपनी पोइट्रीज़ के थ्रू। तो स्टार्टिंग की लाइन में उन्होंने ड्रीम को किया, लेकिन अब वो रियलिटी पे आ गई हैं और बता रही हैं कि जो प्यार है उससे मैं अपने बिलव्ड को वापस नहीं ला सकती, अपने लवर को वापस नहीं ला पाई। O love, alas that love could not assuage the burden of thy human heritage or save thee from the swift decrees of death. बोलती हैं कि जो प्यार है वो वापस नहीं आ पाया, क्योंकि कभी भी प्यार जो है वो किसी डेथ को, किसी मरे हुए को रियलिटी में वापस नहीं ला, लाया जा सकता प्यार के थ्रू, और जो मौत है, जो डेथ है, उसको हराया नहीं जा सकता। तो इस तरह से ये पोइट्री ख़त्म हो जाती है। अगर एक शॉर्ट की बात की जाए तो स्टार्टिंग की लाइंस में वो अपने ड्रीम की बात करती हैं, जहाँ पे वो बताती हैं कि वो प्यार से, जो उनका प्यार था वो इस हद तक अपने लवर से प्यार करती थी कि जो उनका प्यार था वो उन्हें वापस ले आता है। लेकिन जब लास्ट की लाइंस में वो प्रेजेंट करती हैं रियलिटी को कि जब वो सो के उठती हैं तो वो देखती हैं कि वो एक सपना था और ड्रीम में ही उनका प्यार आया था, रियलिटी में ऐसा नहीं हो सकता है। कोई किसी से कितना भी प्यार करे लेकिन एक बार डेथ होने के बाद वो उसे वापस नहीं ला सकते। So if you like the poetry, please like, share and subscribe us. Be with us. Goodbye and take care friends.